बॉलीवुड के दबंग खान यानी सलमान के ऊपर लगातार गैंगस्टर lawrence bishnoi की तरफ से हमले की साजिश रची जा रही है। 14 अप्रैल को जहां उनके बांद्रा स्थित घर पर फायरिंग की घटना हुई थी, तो वहीं अब एक नया मामला आया है जहां पर panvel police ने 4 आरोपियों को गिरफ्तार किया है और आरोप ये है कि जो गिरफ्तार आरोपी हैं वो सभी सलमान के ऊपर हमले की साजिश रच रहे थे और उनका सबसे hot favourite space Arpita farm house है, जो सलमान के फार्म हाउस के तौर पे भी जाना जाता है। और हम इस समय आपको वो तस्वीरें दिखा रहे हैं। यही वो खास फार्म हाउस है जो पनवेल में सलमान का है, जो फिलहाल उनकी बहन के नाम पर अर्पिता फार्म्स रखा हुआ है। यहाँ पर रेकी करने के लिए जो 4 आरोपी गिरफ्तार हुए हैं, जिनमें से सबसे ज़्यादा अजय कश्यप नाम का जो आरोपी है, जो पनवेल में काफ़ी दिनों से रह रहा था, उसके बारे में सबसे पहले panvel police को जानकारी अक्टूबर 2023 को मिली कि कुछ जो एंटी सोशल एलिमेंट्स है उन्होंने सलमान के घर पर रेकी की थी, जिसके बाद उनके बारे में जानकारी इकट्ठा की गई। तो कड़ियां धीरे-धीरे जुड़ते हुए lawrence bishnoi और उसके जो साथी है गोल्डी बरार वहां तक पहुंची और ये पता चला कि जो अजय कश्यप नाम का जो मेन आरोपी है, जो इस हमले को लेकर फिलहाल ग्राउंड पर सारे कोऑर्डिनेशन कर रहा था, किंगपिन की तरह से काम कर रहा था, उसने कुछ जो है करीबन 20 लोगों की एक टीम बनाई थी अलग-अलग ग्रुप्स के जरिए, जो सलमान के घर से लेकर जो गोरेगांव में उनका शूटिंग स्पेस है वहां पर और ये फार्म हाउस की रेकी करके पल-पल की जानकारी ले रहे थे कि वो किन रास्तों से होकर आते हैं, किन रास्तों से वो, वो जाते हैं, घर से कब निकलते हैं, किन किन लोगों से मिलते हैं, ये सारी जानकारियां वो इकट्ठा कर रहे थे और लगातार उसकी रेकी कर रहे थे। इसकी जानकारी मिली है। फिलहाल उन चारों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है और जो, जो एविडेंसेस फिलहाल पुलिस को पता चले हैं उसमें कुछ ऐसे वीडियोस मिले हैं जिनका कनेक्शन पाकिस्तान से बताया जा रहा है, क्योंकि जो नामजद आरोपी हैं बीस, इक्कीस टोटल जो नामजद आरोपी, उसमें से डोगरा नाम करके जो शख्स है वो बताया जा रहा है कि पाकिस्तान का है और उसके जरिए AK-47, AK-92 और M16 जैसे सोफिस्टिकेटेड वेपन खरीदने की तैयारी चल रही थी, जिसके जरिए रास्ते में ही सलमान के गाड़ी पर हमला करके उनकी जान लेने की साजिश रची जा रही थी। हालांकि पुलिस का ये कहना है कि ये जो हथियार के वीडियोस उन्हें मिले हैं वो फिलहाल, अ, उन लोगों ने खरीदे नहीं थे और उससे पहले ही उनकी गिरफ्तारी हो गई है। तो ये जो फार्म हाउस आप देख रहे हैं इस समय तस्वीरों में, हम आपको बता दें कि बहुत बड़े एरिया में जो है, अ, ये फैला हुआ है और इसकी, अ, हमेशा से ही जो भी lawrence bishnoi के गैंग से जुड़े हुए आरोपी रहते हैं, जो रेकी करने के लिए आते हैं, उनकी सबसे ज़्यादा फेवरेट जगह ये होती है। वजह इसकी क्यों है, क्यों है कि इसके हम आपको आसपास का एरिया दिखा देते हैं कि पूरा सुनसान इलाका है ये। करीबन मेन रोड से आपको साढ़े तीन से पाँच किलोमीटर अंदर आपको आना पड़ेगा इस फार्म हाउस पे अगर आना है तो। तो ऐसे में काफ़ी इजी हो जाएगा। अलग अगल बगल अगर आप देखें तो ऊंची ऊंची पहाड़ें हैं, जंगल है, झाड़ियां हैं, कोई रहवासी यहाँ पर नहीं रहता, कोई हैबिटेट यहाँ पे नहीं रहता, लोग नहीं रहते हैं। तो ऐसे में हमला करना बहुत आसान हो जाएगा, इसीलिए सबसे ज़्यादा पसंदीदा जगह रहती है। लेकिन फिलहाल पुलिस का ये कहना है कि समय समय पर यहाँ पर आते रहते हैं, विजिट करते रहते हैं, उनकी नज़र रहती है। सीसीटीवी कैमरा अगर आप देखें तो यहाँ पर लगा हुआ है, दरवाजे पर हर तरीके की जो गतिविधि होती है उस पर नज़र रहती है। अंदर जो गार्ड रहते हैं या जो उनकी सलमान की टीम से रिलेटेड लोग हैं वो हर वक्त नज़र रखते हैं कि आसपास क्या गतिविधि हो रही है। और ये जो आप बैरिकेड इस समय देख रहे हैं ये अभी हाल फिलहाल में panvel police के द्वारा लगाई गई है, क्योंकि ये जो नया मामला है उसमें अभी भी कई ऐसे आरोपी हैं जो फिलहाल पुलिस की पकड़ से बाहर हैं, उन्हें पकड़ना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये जो तार है वो जुड़ते जुड़ते अब मामला यहाँ तक पहुंच गया है कि पुलिस इन्वेस्टिगेशन में ये सामने आ रहा है कि जहां 14 अप्रैल को सलमान के घर पे फायरिंग हुई थी, तो ये जो मामला रजिस्टर पुलिस ने किया है ये 24 अप्रैल का, यानी महज दस दिनों के अंदर ही ये दूसरा मामला है जो बस्ट हुआ। आरोपियों को पकड़े जाने के बाद एफआईआर दर्ज हुई है और अब जाके पुलिस ने इसका खुलासा किया है। हालांकि अभी भी वो कह रहे हैं कि कुछ आरोपियों को अरेस्ट करना बाकी है, कई सारी कड़ियां जोड़ना बाकी है, क्योंकि ये बताया जा रहा है कि जो आरोपी पकड़े गए हैं उन लोगों ने अपनी एक टीम बना रखी थी अलग-अलग जगहों पर कि अगर एक जगह पर सलमान के ऊपर हमला करते हैं, वहां पे अगर चूकते हैं तो दूसरी जगह पर अटेम्प्ट किया जा सकता है। तो इस तरीके की पूरी प्लानिंग चल रही थी। और सबसे ज़्यादा चौंकाने वाली बात यह थी कि जो हमला करने के बाद एस्केप प्लान था इनका भागने के लिए विदेशों में, कन्याकुमारी के रास्ते मुंबई से निकल के कन्याकुमारी कैसे पहुंचे, कन्याकुमारी से किस तरीके से निकल के श्रीलंका जाएंगे और वहां से कैसे आगे भागेंगे, पूरी एस्केप प्लान इन लोगों ने बना रखी थी। और सबसे ज़्यादा गौर करने वाली बात यह है कि जो हमला करने के लिए इन्होंने शूटर्स को तय करके रखा था वो माइनर एज के थे, यानी 18 से कम उम्र के थे कि अगर वो किसी तरीके से कुछ हमला करते भी हैं या पकड़े जाते हैं तो ज़्यादा कुछ जो है चीज़ें पता नहीं चलेंगी। और इन सभी को ये जो अजय कश्यप मेन मुख्य किंगपिन बताया जा रहा है ग्राउंड पर, जिसको गिरफ्तार किया गया है, उससे गोल्डी बरार और जो अनमोल बिश्नोई है, lawrence bishnoi का भाई, उसने पेमेंट करने तक की बात कर दी थी कि कनाडा से उन्हें पेमेंट भेजा जाएगा। तो ये सारे लिंक निकलने के बाद एक बहुत बड़ा खुलासा फिलहाल panvel police की तरफ से किया गया है। लेकिन अब तलाश उन बाकी 15 आरोपियों की है जो अभी भी पुलिस की पकड़ से बाहर है और अलग-अलग पुलिस की जो टीम है इन सभी को गिरफ्तार करने की कोशिश में जुटी हुई है। कैमरामैन रवि बिंद के साथ अतुल सिंह, IndiaTV, पनवेल।